Chhattisgarh में कुछ ही दिनों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, जिसके लिए 90 सीटों पर चुनाव होंगे और करीब दो करोड़ मतदाता अपने मत का चुनाव में प्रयोग करेंगे। ऐसे में चुनावी प्रचार चरम पर है, जिसके लिए Chhattisgarh के कांकेर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विजय संकल्प महारैली को संबोधित किया। pm modi ने कहा, Chhattisgarh में बीजेपी के समर्थन में जो आंधी चल रही है, उसकी एक झलक उन्हें कांकेर में दिखाई दी। इस चुनावी रैली में pm modi ने कांकेर की जनता से कहा कि Chhattisgarh में कांग्रेस का विकास से छत्तीस का आंकड़ा है।
मुझे भी
pm modi ने कहा कि बीजेपी का संकल्प पिछड़ों को आगे करना है, Chhattisgarh को देश के टॉप राज्यों में लाने का है।
भाजपा के संकल्प साथ जुड़ने का भाजपा का संकल्प छत्तीसगढ़िया पहचान को सशक्त करने का है। भाजपा का संकल्प हर गरीब, आदिवासी, पिछड़े के हितों की रक्षा करना है। भाजपा का संकल्प Chhattisgarh को देश के टॉप राज्यों में लाने का है।
इसके साथ ही pm modi ने मंच से विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि 9 साल पहले तक जो काम असंभव लगते थे, वो काम भी पूरे हमने किए हैं, क्योंकि उनकी गारंटी मोदी ने दी थी।
मोदी की गारंटी यानी हर गारंटी पूरा करने की गारंटी। गंगा जी की कसम खाकर झूठी घोषणा करने का काम सिर्फ कांग्रेस के नेता ही कर सकते हैं। नौ साल पहले तक जो काम असंभव लगते थे, वो काम भी हमने पूरे किए हैं, क्योंकि उनकी गारंटी मोदी ने दी थी।
इसके साथ ही pm modi ने कांग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि Chhattisgarh के निर्माण के लिए राज्य की जनता और बीजेपी ने मिलकर काम किए।
लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं के आरक्षण भी
जब तक कांग्रेस की सरकार रही, वे यहां बीजेपी सरकार से दुश्मनी निकालते रहे, लेकिन हमने फिर भी राज्य के विकास के लिए काम किया।
महिलाओं के लिए आरक्षण इतने समय से लटका पड़ा काम था, ये काम भी किसने पूरा किया?
उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि यह चुनाव सिर्फ एक विधायक या मुख्यमंत्री चुनने के लिए नहीं है, बल्कि यह आपका और आपके बच्चों का भविष्य तय करने का चुनाव है।
किसने पूरा किया? किसने पूरा किया? मोदी ने गारंटी पूरी की कि नहीं की?